अगर आपसे कभी पूछा जाए कि सबसे हिंसक जानवर कौन सा है आप स्वाभाविक रूप से बाग, बियर, मगरमच, सीन, आदी जैसे नामों का उच्चारण करेंगे ये नाम हमेशा आपकी दिमाग में आते हैं क्योंकि आपने अक्सर इनके हिंसा के उधरन देखے होंगे अब अगर मैं आपसे बता दूँ की गधा सबसे हिंसक जानवर है अब आप क्या करेंगे इस जवाब को सुनकर आपको हसी आ सकती है क्योंकि गधा एक ऐसा जानवर है जो कि मेहनती मूर्ख और शान्त वहवार का है बहुत सालों से इंसान गधूं का इस समाल सामान ढोने के लिए कर रहा है गधूं के मेहनती स्वभाव का पूरा फायता इंसान उठाते हैं वो गधूं को एक प्रकार का भोजन खिलाते हैं जो ने अधिक भार ढोने के लिए उर्जा देता है गधूं से प्रेरी तेक बहुत प्रसिद्ध कहावत है गधे की तरह काम करो लेकिन आज का वीडियो देखने के बाद गधूं के बारे में आपका नजरिया पूरी तरह से बदल जाएगा क्योंकि आज के वीडियो में हम बात करेंगे गधूं से जुड़ी कुछ प्रमुक बातों के बारे में साथ ही आपको कुछ वीडियो फिटेज भी दिखाएंगे जिने देखने के बाद सिर्फ मैं नहीं आप भी हैरान हो जाएंगे गदे जैसे ही साधारन जानवर को जानने के लिए आपको ये पूरा वीडियो देखना ही होगा हम सभी इस विचार से वाकिफ है कि हाइना एक खतरनाक और हिंसक शिकारी जानवर है उनके रण कोशल और सामोई प्रयास के साथ लड़ने के लिए विशेर को आसानी से हरा सकते हैं जो कि सबसे खतरनाक शिकारी प्राणी है अगर आप हमारे चैनल के स्थाई दर्शक हैं तो आपने इस तरह के कई विडियो देखे होंगे लेकिन मुझे पूरा यकीन है इस विच को देखने के बाद आप हैरान हो जाएंगे यहाँ आप देख सकते हैं गदे ने लगडबग्गे पर आकर्मन कर दिया है इतना ही नहीं गदा सचमच हाइना को मुझे लेकर चल रहा है लगडबग्गा पर गदा लगातार हमला कर रहा है और जल्दी लगडबग्गा मर जाता है क्योंकि वो गदे के बार-बार होने वाले हमलों को सहन नहीं कर पाता और आप देख सकते हैं कभी-कभी शेर लगडबग्गे से ज़्यादा दिर तक नहीं लड़ पाता जबकि गदे ने एक बार में लगडबग्गे को असानी से मार डाला डॉंकी अटैक्स लायन अगर आप इस बात से आसानी से हैरान हो गए कि एक गदा आसानी से लगडबग्गे पर हमला कर सकता है तो अगले फुटिज देखने के बाद आप कैसी पृतिगरिया देंगे इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि गदा शेर पर हमला कर रहा है जी हाँ आप सही देख रहे हैं यहाँ गधा शेर पर हमला कर रहा है इस पुटिस को देखकर लगता है गधा इतने घुस्तम है कि वो बूली गया क्या वास्ता में एक शेर पर हमला कर रहा है सिंग की चोट ले सकती है गदे की जान ये जानने के बावजूद हो शेर से लड़ाई कर रहा है आपको यहां देखने को मिलेगा पहले तो गदे ने शेर पर हमला किया गदे के हमले के बदले में शेर जोर से दहाडता है ताकि गदहा डर जाए और वह लड़ाई करने से थोड़ा पीछे अड़ जाए भागेवश शेर ने गदे पर हमला नहीं किया वरना गदे का क्या अंजाम होता है इस पश्ट है हम सभी इस बात से वाकिफ हैं कि गदहा एक मासूम जानवर बता है और ये कभी किसी पर हमला नहीं करता लेकिन इस फुटेज को देखने के बाद आपकी मानसिक्ता पूरी तरह से बदल जाएगी आप इस फुटेज में साफ देख सकते हैं कि एक गदे ने लोमड़ी पर हमला कर दिया है लोमड़ी की हालत खराब हो गई है लोमड़ी एक जंगल का ऐसा जानवर है जो भहती धूरत और चालाक माना जाता है लेकिन आप यहाँ साफ तोर पर देख सकते हैं केवले गदे के हमले से ही लोमड़ी बहुत परेशान और कमजूर महसूस कर रहा है लोमड़ी को मुँ में लेकर गदा इदर उदर भाग रहा है अंत में लोमड़ी गदे के इस तरह के आकरमन को सहन नहीं कर सकी और उसकी मृत्ती हो गई गदा और उट ही दो ऐसे जानवर हैं जिनका इस्तमाल इंसान धेर सारा सामान ढोने के लिए करता है लेकिन वास्तमें दोनों जानवर पक्के दुश्मन है आप इस फुटेज में अच्छी तरह से देख सकते हैं कि गदा और एक उट के बीच बहुत बड़ा संगर्श चल रहा है अगर हम एक गदे और उट के आकार को देखें तो उट की तुलना में गदे का आकार बहुत कम होता है गदे का आकार छोटा होने के बावजूद भी हम इस वीडियो में देख सकते हैं कैसे गदा उट पर हमला करने की कोशिश कर रहा है उसके उलट दूसरे फुटेज में हम देख सकते हैं कि उट गदे पर कितने बुरे तरीके से हमला कर रहा है लेकिन गदा अपने जीवित रहने के लिए बहुत संगर्श कर रहा है हार ना मानकर उट को अच्छी चुनौती दे रहा है जैसे उट गदे की गरदन पर वार करने की कोशिश कर रहा है उससे समय गदा दूर भाग रहा है और एक समय बाद गदा उट की गरदन पर हमला करने की कोशिश कर रहा है और उंट पर हमला करने के लिए गधा अपने दोनों पैरों पर खड़े होते हुए सहारा ले रहा है और आप इसे स्पष्ट रूप से देख रहे हैं इस प्रकार हम आसानी से कह सकते हैं कि दुश्मनी अभी भी उंट और गधे के बीच है गधे एक ऐसे जानवर है जो शान्त रहना और खाना पसंद करते हैं वे अपने भोजन के लिए कभी किसी जानवर से नहीं लड़ते इससे ये बहुत स्पष्ट हो जाता है कि वो बहुत वी शान्द प्राणी है लेकिन जंगली गधे सामाने गधों की तुलना में बहुत अलग होते हैं क्योंकि खाने को लेकर जंगली गधों में अक्सा लड़ाई हो जाती है जो इस पुटेज में साफ नजर आ रही है यहाँ इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि कुटा बहुत शान्ती से अपना खाना खा रहा है लेकिन आप देख सकते हैं कि यहाँ एक जंगली गधा अपनी मौझूदगी दिखा रहा है और ये गधा कुटे का खाना चिनने की कोशिश कर रहा है लेकिन कुट्टा इतना संघर्ष कर रहा है कि उसका भोजन गधा न चीने लंबे समय तक अपने भोजन के लिए लड़ने के बाद अचानक गधा और हिंसक हो जाता है और घूम कर कुट्टे को बहुत जोर से लात मारता है गदे ने कुट्टे को इतनी जोर से लात मारे कि वो खाना छोड़ कर भाग गया इसलिए आपके गदे को उसकी कमजोरी के लिए कभी कम नहीं आखना चाहिए और कभी उसके साथ दुर्वेवार नहीं करना चाहिए क्योंकि कोई नहीं जानता कि कौन जंगली गदे का शिकार बन सकता है डॉंक्य अटैक्स गूट ये बात तो सभी जानते हैं कि गधा और बकरी इंसानों के पालतू जानवर हैं लेकिन जब ये दोनों जानवर एक साथ रहते हैं तो वेक्सर किसी ने किसी चीज से क्रोधित हो जाते हैं जैसे कि आप इस फुटिज में देख सकते हैं ये दोनों वास्तों में लड़ रहे हैं या क्रोधित हैं ये कहना बहुत मुश्किल है इस फुटिज में आप दिख सकते हैं कैसे गधा सूर पर आकर्मन करने की कोशिश कर रहा है वले सूर अपने जीवित रहने के लिए भागने की कोशिश कर रहा हो लेकिन गधा सूर को जाने नहीं दे रहा इसके बजाए गधा अपने दातों की बीच सूर के कानों को पकड़ने की कोशिश कर रहा है और वो सूर को अपने करीब खींचने की कोशिश कर रहा है लेकिन इस वीडियो के माध्यम से हम वास्तों में ये नहीं कह सकते कि वो लड़ रहे हैं या एक द प्रश्यूंति होने के साथ साथ बहुत मजबूत भी होता है। काफी लोग यह नहीं जानते कि गधा बहुत जोर से लाद मारता है। और यह गधा चलते समय सभी आवश्यक साउधानी बरतता है। वो बहुत चौकस है और उनके पास दिमाग की उपस्तिती है। जो उन्हें अपने सामने आने वाले सभी खत्रों को नेविगेट करने में मदद करती है। एक बार जब आप गधों पर भरोसा जीत लेते हैं तब वे कुत्तों की तरह अपने मालिक के प्रती वफादार हो जाते हैं। अफसोस की बात यह अपने आसपास कुत्तों को बरदाश्ट नही में तो आप जानी गए हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो यहीं तक आज के वीडियो आपको कैसा लगा कॉमेंट में बताना वीडियो चले की तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ दोस्तों में शेयर करना मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाबाई